नमस्कार। राजस्थान सरकार के राज्य कर्मचारियों के लिए I F M S three point zero पर पे मैनेजर की तरह फरवरी माह 2023 के बिल जनरेट होना शुरू हो चुके हैं और I F M S three point zero पर आपने रजिस्ट्रेशन कर लिया होगा और यहाँ तक कि बिल भी जनरेट कर दिए होंगे। और बिल जनरेट होने के बाद में जैसे हम पे मैनेजर पर बिल की स्टेटस रिपोर्ट देखते थे कि बिल की अब स्थिति क्या है, तो ऐसी स्थिति में अब आप I F M S three point zero पर लॉगिन करके अपने जो बिल यहाँ से डी डी ओ को फॉरवर्ड करके उसके बाद में ट्रेजरी को फॉरवर्ड हुए हैं, उन बिल बिल्स की स्टेटस रिपोर्ट आप कैसे देख सकते हैं, इसे आज हम इस वीडियो के माध्यम से समझेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको S S O I D पे जाना है, वहाँ से लॉगिन होना है और I F M S three point zero पे क्लिक करना है। वहाँ जैसे जाओगे तो आपको दो रोल मिलेंगे, एक वर्क स्पेस वाला, उसमें आपको सिंपली क्लिक करना है और नीचे वाला टैब आप उसी स्थिति में चयन करोगे जब आपको एज ए एम्प्लॉय के रूप में कार्य करना हो उस टैब पर। यहाँ पे क्लिक करने के बाद में इस प्रकार का डैशबोर्ड आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको चार टैब दिखेंगे, बजट मैनेजमेंट, डिसबर्समेंट इंजन और revenue management, accounting and finance. तो आपको यहाँ पे दूसरा है ऑप्शन डिसबर्समेंट इंजन, इस पे आप पे सिंपली क्लिक करोगे। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करोगे तो उसके बाद में एक ऑप्शन आपको दिखाई देता है एम्प्लॉय मैनेजमेंट, यहाँ पे आप सिंपली क्लिक कर दोगे। यहाँ पे आपने जैसे ही क्लिक किया तो उसके बाद में यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई दिया, उस, उस पर आपने सिंपली क्लिक किया। एक नीचे आपको ऑप्शन लेफ्ट साइड में दिखाई देता है एम्प्लॉय मैनेजमेंट, इसको आप क्लिक करोगे तो सारे डिटेल्स यहाँ पे है वो नीचे आपको शो होने लगती है। यहाँ पे आप आ, सारी अगर आपने वेरिफिकेशन नहीं किया है तो वेरिफिकेशन यहाँ से कर सकते हो सारी चीज़ को। और उसके बाद में उसके नीचे एक ऑप्शन आता है बिल्स का, यानी कि बिल जो एम्प्लॉय के बनने हैं उस पर आपको सिंपली बिल पर क्लिक करना है। बिल पर आप क्लिक करोगे तो आपके सामने एक नीचे ऑप्शन दिखाई देता है बिल स्टेटस। बिल स्टेटस पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपने बिल स्टेटस पे क्लिक किया तो आपके सामने ऑप्शन आता है कि सर्च करने के लिए या तो आप डेट वाइज सर्च कर दीजिए या फिर रेफरेंस नंबर, अगर आपके पास इंडिविजुअल बिल के कोई रेफरेंस नंबर है उससे भी आप सर्च कर सकते हो, या फिर किसी डेट में जिस तिथि ने जिस तिथि से आपने बिल यहाँ से फॉरवर्ड किया उस तिथि के अनुसार आप यहाँ से बिल भी सर्च कर सकते हो। मान लीजिए आप यहाँ पे दिखा रहा है तेईस से चौबीस फरवरी, तो हम यहाँ पे इसको डेट को थोड़ा चेंज कर देते हैं। जैसे मान लीजिए हम कर देते हैं बीस फरवरी से चौबीस फरवरी, तो यहाँ पे हम सिंपली सर्च पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे हम जैसे सर्च पे क्लिक करेंगे तो सारी डिटेल्स है वो यहाँ पे आपको शो होने लगेगी कि कौन-कौन सी ये जो बिल है वो ट्रेजरी को फॉरवर्ड हो चुके हैं या फिर किस स्थिति में है कोई बिल, ठीक है। तो यहाँ पे सारी डिटेल्स आ जाती है, डीडीओ कोड आ गई, बिल टाइप आ गया, बजट हेड आ गया, ग्रोस अमाउंट आ गया और नेट अमाउंट आ गया, बिल स्टेटस आ गया।
और यहाँ पे आप देख रहे होंगे ये आ रहा है बिल स्टेटस। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है पेंडिंग बिल अप्रूवल सबमिशन, ठीक है। तो सबमिशन अप्रूवल के लिए वहाँ पर है जो बिल है वो पेंडिंग शो हो रहे हैं। तो यहाँ पे आप इसकी रिपोर्ट्स भी देख सकते हो। रिपोर्ट्स के अंतर्गत जाकर आपको देखना ये है कि वहाँ पे आप इनर सीट भी डाउनलोड कर सकते हो, आउटर सीट भी डाउनलोड कर सकते हो, शेड्यूल भी डाउनलोड कर सकते हो। मान लीजिए हम इस पर आप एक बार क्लिक करते हैं और यहाँ पे क्लिक करने के बाद में आपके पास तीन ऑप्शंस आते हैं, जैसे बिल इनर पीडीएफ डाउनलोड यहाँ से होगी, बिल आउटर पीडीएफ यहाँ से डाउनलोड होगी, शेड्यूल जो आपकी कटौती जब वो यहाँ पे डाउनलोड होगी। यहाँ पे आप ओपन पे क्लिक करोगे तो वो फाइल उसी प्रकार से खुल जाएगी जिस प्रकार से आप पे मैनेजर पर खोल कर देखते थे, ठीक है। तो ऐसी स्थिति में आप नए तरीके से बिल को बनाने के लिए आप ऐसे कर सकते हो। यहाँ पर आप यहाँ जाकर भी उसे आप सर्च कर सकते हैं कि किस प्रकार से आपकी बिल की स्टेटस है, ये इसकी रेफरेंस नंबर है। और यहाँ पे आप जैसे जाते हैं तो उसके बाद में उस बिल से, उस इंडिविजुअल बिल से संबंधित सारी डिटेल्स है वो वहाँ पे दिखेगी, सारी डिटेल्स है वो यहाँ पे आप देख सकते हो आसानी से। इस पर आपने जैसे क्लिक किया तो उसके बाद में डीडीओ फॉरवर्ड डेट है वो चौबीस फरवरी दिखा रहा है और टोकन नंबर अभी जारी नहीं हुए हैं, इसलिए डेट भी यहाँ शो नहीं हो रही है और ट्रेजरी ने अभी तक पास नहीं किया है, यहाँ न यहाँ पे हो रही है। और जैसे ही जो जो स्थिति यहाँ पे देखने को मिलेगी वैसे वैसे उसकी डेट आ जाएगी। और अंत में है लास्ट में आपको ये दिखती है कि ट्रेजरी बाउचर डेट भी यहाँ आ जाएगी और बाउचर नंबर भी यहाँ आ जाएँगे। तो मतलब अभी है वो यहाँ से डीडीओ से फॉरवर्ड हो चुके हैं बिल, उसके बाद में ट्रेजरी एक बार टोकन नंबर जारी करेगी और उसके बाद में उसे पास करेगी और पास करने के बाद में उसके ईसीएस नंबर भी जारी होंगे। इस प्रकार से आप I F M S three point zero पर किसी भी बिल को जो फॉरवर्ड हो चुके हैं उनकी स्टेटस रिपोर्ट आसानी से देख सकते हैं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।